नमस्ते दोस्तों, मैं हूं राजन और आज के वीडियो में हम एक लेटर राइटिंग देखेंगे जो कि है write a letter to your uncle thanking him for the birthday gift. तो आपके काका या फिर मामा कह लीजिए, उन्होंने आपके जन्मदिन पे कोई तोहफा दिया है तो उसके बारे में उन्हें शुक्रिया बोलते हुए आपको एक लेटर लिखना है, एक चिट्ठी लिखना है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेटर राइटिंग है, आइए इसे ध्यान से देखते हैं। कैसे हम शुरू करेंगे आपको पता ही होगा। पहले लिखेंगे डियर अंकल। यहाँ पे अगर आप फ्रेंड को लेटर लिख रहे होते तो फ्रेंड लिखते, लेकिन क्योंकि अंकल को लिख रहे हैं तो डियर अंकल। और राइट साइड में यहाँ पे ऊपर डेट, जिस तारीख पे ये लेटर को लिख रहे हैं, और प्लेस, जिस जगह से लिख रहे हैं। तो नॉर्मली क्वेश्चन पेपर में जब क्वेश्चन होता है तो ये सब दिया होता है, वरना आप कुछ भी एबीसी लिख सकते हैं और डेट आप कोई भी इमेजिनरी डेट दे सकते हैं। तो dear uncle, glad to know that you have recovered from illness after a long treatment. Today I want to say that I am absolutely loving the painting kit you gifted me on my birthday. तो आप अपने अंकल को लिख रहे हैं कि मुझे ये जान के बड़ी खुशी हुई कि आपको जो बीमारी थी आपने उससे रिकवर कर लिया है, यानी कि आप अभी स्वस्थ हो गए हैं। और मैं आज आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपने जो मेरे जन्मदिन पे पेंटिंग किट गिफ्ट किया था, जो मुझे तोहफा दिया था, वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है। With this kit, I have made one painting of our family and one of myself with you and auntie. तो आप अपने अंकल को बोल रहे हैं कि इस पेंटिंग किट से मैंने दो पेंटिंग बनाई है, एक मेरे फैमिली की पेंटिंग है, ड्रॉ किया है मैंने, और एक में मैं, आप और आंटी हैं। I genuinely want to thank you from the bottom of my heart for this lovely birthday gift and can't wait to see you again. इस प्यारे से बर्थडे गिफ्ट के लिए, तोहफे के लिए तहे दिल से शुक्रिया और उम्मीद करता हूँ कि जल्द ही आपसे मुलाकात हो। तो ये हो जाता है मेन पार्ट। उसके बाद देखिए, that's all for today, write to me back soon and please take care of yourself as you have just recovered, love you. तो उसके बाद आप लिखते हैं कि आज के लिए बस इतना ही। वैसे हम सभी लेटर्स में ये लिखते हैं, सभी फ्रेंडली लेटर्स में, write to me back soon, यानी कि मुझे दोबारा से ज़रूर लिखिएगा और प्लीज़ अपना ख्याल रखिएगा क्योंकि आप अभी अभी स्वस्थ हुए हैं बीमारी से। लव you यानी कि बहुत सारा प्यार। तो आपके दूसरे टीचर्स जो हैं शायद ये लव you ऐसे लिखना प्रेफर नहीं करेंगे, लेकिन मैंने लिख दिया है क्योंकि ये एक फ्रेंडली लेटर है और ऐसा होता है ना, जब हमारा कोई फ्रेंडली रिलेशन है तो हम कन्वर्सेशन के लास्ट में ऐसे ही बोल देते हैं लव you, तो ये अच्छा लगता है लिखना, इसलिए लिख दिया। आप भी फ्रीली लिख सकते हैं। और जैसे कि आपको पता है यहाँ पे लिख देंगे लास्ट में जो राइट साइड में है योर लविंग नेफ्यू, और उसके बाद अगर नाम मेंशन्ड है तो आप जो क्वेश्चन में है वो लिखेंगे, वरना ए बी सी ऐसे ही दे सकते हैं इन्वर्टेड कॉमा में। और उसके बाद जिसके पास ये लेटर जाएगा उसका एड्रेस, नेम, पोस्ट ऑफिस वगैरह अगर ये भी दिया है क्वेश्चन में तो वो लिखेंगे, वरना ए बी सी ऐसे दे सकते हैं और कॉमा के अंदर दे दीजिएगा आप और हो जाएगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो फिर भी कमेंट सेक्शन में पूछिए और मुझे ये भी बताइए यार कमेंट में कि आपको कौन-कौन से लेटर चाहिए, नोटिस चाहिए, ऐसे चाहिए, मैं उनके वीडियोस बनाऊंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।